हेलो दोस्तों, Akash academy point online classes के इस छोटे से लाइव स्ट्रीम में आप सभी का स्वागत है। और ये जो वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसीलिए वीडियो को दोस्तों अंत तक जरूर देखिएगा। जैसा कि मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बताया था कि आकांक्षा फोर्टी के जो फिजिक्स का सेट टू और सेट थ्री एक ही वीडियो में कवर होगा, ऐसा नहीं हो पाएगा दोस्तों। आज इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ सेट टू कवर करेंगे, दूसरे वीडियो में हम सेट थ्री कवर करेंगे। तो ये वीडियो दबा के शेयर कीजिए ताकि सभी लोग लाइव जुड़ पाएँ। ठीक है दोस्तों, सभी लोग इस लाइव का आनंद ले पाएँ। ठीक है दोस्तों, आप लोगों का समय बर्बाद नहीं किए बिना मैं आप लोगों को क्वेश्चन बताने वाला हूँ। अभी आप लोगों को लाइव जुड़ जाना है और दोस्तों साथ ही साथ अगर आप क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो लाइव चैट में आपको आंसर देना है। ठीक है दोस्तों, सभी लोग जुड़ जाइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप लोगों का कोई स्कूल का ग्रुप है तो ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि सभी बच्चे के पास ये कॉन्टेंट पहुँच जाए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों जैसा कि पहला क्वेश्चन देख पा रहे हो क्या है कि किसी माध्यम का अपवर्तनांक एन एम डैश द्वारा दिया जाता है। तो दोस्तों एन एम का जो सूत्र होता है क्या होता है, हवा में प्रकाश की चाल, हवा में प्रकाश की चाल बटे में माध्यम में प्रकाश की चाल। ठीक है, माध्यम में प्रकाश की चाल मैं इतना नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट बता दे रहा हूँ। ठीक है, एन एम का जो फॉर्मूला होता है, एन एम का जो फॉर्मूला होता है होता है हवा में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल। तो दोस्तों इधर जो दिया हुआ है आप लोग देख सकते हो, जहां हवा में प्रकाश की चाल जिसे सी कहा गया है और माध्यम में प्रकाश की चाल जिसे बी कहा गया है। जैसा कि मैंने बताया एन एम का सूत्र पहले में बताया था हवा में प्रकाश की चाल। तो दोस्तों हवा में प्रकाश की चाल यानी कि सी बटे में माध्यम में प्रकाश की चाल यानी कि भी, यानी कि भी, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी बटे भी। तो दोस्तों ये चारों ऑप्शन में से कहाँ पर है आप लोग देख सकते हो, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि सी बटे बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आप लोग स्क्रीन में देख सकते हो क्या है कि वक्रता त्रिज्या आर गोलीय दर्पण की फोकस दूरी एफ में संबंध। तो दोस्तों ये यहाँ पर दो कंडीशन होता है, एक होता है एफ बराबर आर बटे दो और एक होता है आर बराबर आर बराबर टू एफ। ठीक है, ये दोनों सूत्रों आप लोग पता होगा। ठीक है, यहाँ पर दो कंडीशन होता है। अगर दोस्तों आप लोगों को देखने को मिले कि दोस्तों कलर चेंज कर लेता हूँ। दोस्तों अगर देखने को मिले आ ए बराबर आर बटे टू तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अगर देखने को मिले आर बराबर टू एफ तो ये सही आंसर हो जाएगा। चलिए ऑप्शन में ढूंढते हैं कौन वाला आंसर होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आंसर होने वाला ऑप्शन नंबर सी ए बराबर आर बटे दो, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो अगला सवाल देख सकते हो क्या है, गोलीय लेंस के वृत्ताकार रूपरेखा प्रभावी व्यास कहलाता है। यानी कि इस प्रकार का लेंस बने या फिर इस प्रकार का लेंस बने, ये जो रूपरेखा देख पा रहे हो इसे क्या बोलेंगे, ये जो चीज़ देख पा रहे हो इसे क्या बोलेंगे। ठीक है, ये उत्तल लेंस में ये वाला, इसको क्या बोलेंगे? तो दोस्तों इसके कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है? द्वारक, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों अगला सवाल देख सकते हो क्या है, यदि प्रकाश का आपतित किरण किसी अवतल दर्पण के मुख्य फोकस से गुजरता है जैसा चित्र में दिखाया गया है तो परावर्तित किरण क्या होगा? तो दोस्तों थोड़ा जूम कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हो ये जो है ये अवतल दर्पण है और ये जो किरण आ रहा है, किरण यहाँ पर टकरा रहा है, टकरा कर दोस्तों इधर मुड़ जाएगा। ये दोस्तों किरण जो देख पा रहे हो यहाँ पर टकराएगा, टकरा कर दोस्तों इधर मुड़ जाएगा, ठीक है। और ये आपका फोकस है। जब भी इस तरह का कंडीशन हो गया, यानी कि रोड जैसा बन रहा है, जब भी इस तरह का बनेगा तो ये क्या होगा, मुख्य अक्ष के समांतर, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि मुख्य अक्ष के समांतर होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, इसका सही आंसर पता चल गया, ऑप्शन नंबर थ्री सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो प्रदत्त चित्र में उपाक्षीय किरण क्या है। तो दोस्तों उपाक्षीय किरण किसे बोलेंगे, जो मुख्य अक्ष के नजदीक होगा उसे क्या बोलेंगे, उपाक्षीय किरण, यानी कि इसका आंसर क्या होगा दोस्तों देख लीजिए। दोस्तों ये आपका जो है यहाँ पर देखिए ये है ए और ये है बी, ठीक है, यानी कि ए बी। ये दोस्तों ये जो रेखा देख पा रहे हो इसके निकट कौन वाला है, ये भी है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये भी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा, ये भी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला स्क्रीन में देख सकते हो क्या है, किसी सामान्य आंख के निकट बिंदु। तो दोस्तों निकट बिंदु होता है क्या होता है, 25 सेंटीमीटर। क्या होता है, 25 जो है सेंटीमीटर होता है। अगर यहाँ पर दूर बिंदु पूछता है तो दोस्तों इन्फिनिटी यानी कि अनंत हो जाता है, ठीक है। क्या आंसर हो जाता है, अनंत, याद रखिएगा। तो यहाँ पर कौन सा आंसर होगा, निकट बिंदु पूछा है तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो जो है सही आंसर हो जाएगा, यानी कि 25 सेंटीमीटर। लेंस किसी वस्तु का हिरासित प्रतिबिंब बनाता है जब, दोस्तों जब क्या हो, जब यू जो हो टू एफ से बड़ा हो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है सही आंसर हो जाएगा। यू मतलब क्या, यू मतलब होता है वस्तु का दूरी, वस्तु का दूरी जो है टू एफ से बड़ा होना चाहिए तभी जो है वस्तु का हिरासित प्रतिबिंब बनता है, यानी कि ऑप्शन नंबर चार जो इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो किसी गोलीय दर्पण की मुख्य फोकस संख्या कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर कहा जा रहा है गोलीय दर्पण, अगर आपको दो चीज का ख्याल रखना है, अगर दर्पण रहा तो दोस्तों क्या होगा, और दोस्तों अगर लेंस रहा तो क्या होगा। अगर दोस्तों लेंस पूछा जाए तो क्या होगा और दर्पण पूछा जाए तो क्या होगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, अगर दोस्तों दर्पण पूछा जाए तो अगर दोस्तों दर्पण पूछा जाए तो दोस्तों ऑप्शन नंबर एक जो है सही आंसर हो जाएगा, यानी कि अगर गोलीय दर्पण पूछा जाए तो एक उसका फोकस संख्या होगा, और दोस्तों लेंस पूछा जाए तो दोस्तों उसकी फोकस की संख्या जो है दो आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है, दर्पण पूछा गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि एक मुख्य फोकस की संख्या होगी, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला देख सकते हो निम्नलिखित में सॉरी निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय तरंगे में से किसका उच्चतम ऊर्जा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दृश्य प्रकाश तरंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को चाहिए, मैं आपको बता दूं दूरदृष्टि जो दोष होते हैं उसमें क्या चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण। आपको बता दूं कि इसे कैसे ट्रिक्स याद रखेंगे। अगर दोस्तों यहाँ पर पूछा जाए निकट निकट दृष्टि दोष, ठीक है, और एक होता है निकट दृष्टि दोष और एक होता है दूर दृष्टि दोष। क्या होता है, दूर। तो आपको निकट के लिए क्या चाहिए, दूर के लिए क्या चाहिए, मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों निकट आप लोग देखिए, ये वाला एक ठो है, ये वाला एक ठो है, ये वाला एक ठो है, यानी कि तीन यहाँ पर शब्द है। क्या है? तीन शब्द है, तो तीन लिखिए। और दूर में क्या है? दो शब्द है। और दोस्तों एक होता है अवतल दर्पण, अवतल, और एक होता है उत्तल। तो देखिए अवतल में एक दो तीन चार, तो यहाँ पर चार लिखिए। और उत्तल में होता है तीन। तो दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं अब, ठीक है, निकट में तीन है, तीन से एक ज़्यादा कौन वाला है? चार, चार यानी कि अवतल, और दो है, दो से एक ज़्यादा कौन है? तीन, तीन यानी कि उत्तल। इसका सही आंसर अगर दूर पूछा जाए तो उत्तल आंसर हो जाएगा, अगर निकट पूछा जाए तो अवतल दर्पण सही आंसर हो जाएगा। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अगला देखते हैं ग्यारह नंबर सवाल क्या है, सूर्य प्रकाश स्पेक्ट्रम में कितने रंग होते हैं? तो आपको पता होगा सात रंग होते हैं। इसका आप लोग अगर चाहते हैं क्या क्या, तो बेजिन हपिनाला से आप लोग देख सकते हो। चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकंड एक सौ जूल, एक सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोध का आर पार विभवांतर है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा मैं बता देता हूँ आपको सॉल्व करके, ठीक है, ये आप लोग समझते जाइएगा। देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है प्रतिरोध यानी कि आर, आर यहाँ पर कितना दिया है? चार ओम दिया है, आप लोग याद रखिएगा। और देखिए यहाँ पर प्रति सेकंड की बात हो रहा है, यानी कि टी हमारा कितना दिया हुआ है? एक सेकंड, ठीक है। और देखिए यहाँ पर जूल यानी कि ऊष्मा कितना है, ऊष्मा यानी कि एच यानी कि इसका एक सौ जूल दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ से आप लोग क्या जानते हैं, ऊष्मा का फॉर्मूला होता है क्या होता है, मैं आपको लिख कर बता देता हूँ। एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, ये फॉर्मूला होता है। तो मैंने एच बराबर कितना बताया, सौ बताया, इक्वल टू आई यानी कि आई स्क्वायर तो कुछ नहीं दिया है, आर लिख देते हैं। और आर यानी कि कितना देता है, दिया हुआ है, आर यानी कि चार दिया हुआ है, ठीक है। और टी यानी कि समय एक दिया हुआ है, तो सौ का सौ लिखते हैं, इधर मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है, सौ का सौ लिखते हैं, रुकिए एक मिनट, हाँ सौ का सौ लिखिए। उसके बाद देखिए आई यानी कि फोर आई स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा, मतलब गुना करोगे, इसको गुना करोगे तो आपका आ जाएगा फोर आई स्क्वायर, ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा फोर आई स्क्वायर। उसके बाद देखिए कैसे सॉल्व करना है, मैंने यहाँ पर बताया था आपको सौ equal to four I square, यही तो आया था। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करना है, तो देखिए four I square equal to सौ लिख सकते हैं हम। अब देखिए आई स्क्वायर बराबर कितना आएगा, जब हम लोग आई स्क्वायर बराबर निकालेंगे, आई स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा सौ बटे में चार, जब इसको काटेंगे तो आपका आ जाएगा पच्चीस। अब देखिए आई बराबर आप आई स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा आपका क्या कितना आ जाएगा आपका पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए आई बराबर कितना होगा, अब आई स्क्वायर बराबर पच्चीस आया है तो आई बराबर रूट कर देंगे, रूट अंडर पच्चीस, तो ठीक है, तो आई बराबर आपका कितना आएगा, पाँच आएगा, ठीक है। अब देखिए ओम के नियम से हम क्या जानते हैं, V बराबर आर आई आर आई, ठीक है, कलर को चेंज कर लेते हैं, ठीक है, एक मिनट, हाँ हो गया। अब देखिए आर इतना, आर कितना दिया हुआ है चार, और आई कितना है पाँच, तो दोनों को गुना करोगे, देखिए मैं फिर से बता देता हूँ, ओम के नियम से V बराबर आर आई, ठीक है। अब देखिए आर आपका दिया हुआ है चार और आई आपका दिया है पाँच, जब दोनों को गुना करोगे तो दो बीस आएगा, तो बीस वोल्ट, ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर क्या है, तो ऑप्शन नंबर आपका एक जो है सही आंसर हो जाएगा बीस वोल्ट, ठीक है। I hope कि आप लोग क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए चलिए अगला देखते हैं। अगला देख सकते हो विद्युत प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रा क्या है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ओम मीटर इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला और एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, ठीक है, इसे समझना जरूरी है, जब तक समझिएगा नहीं तब तक क्वेश्चन करना मुश्किल है, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं क्या है। जब विद्युत हीटर विद्युत स्रोत से चार ओम विद्युत धारा सॉरी चार एम्पियर विद्युत धारा लेता है, तब उसके टर्मिनलों के बीच विभवांतर 60 वोल्ट है, उस समय विद्युत हीटर कितनी विद्युत धारा लेगा जब विभवांतर 180 वोल्ट तक बढ़ा दिया जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा मैं आपको सॉल्व करके बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों विद्युत धारा देख सकते हो चार एम्पियर है, यानी कि आई हमारा कितना दिया हुआ है चार एम्पियर, ठीक है, चार एम्पियर जो दोस्तों दिया हुआ है, आप लोग स्क्रीन में देख भी सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देखिए विद्युत धारा हमारा कितना है, आई यानी कि विद्युत धारा देखिए कितना है चार एम्पियर, ठीक है। और देखिए वोल्ट विभवांतर कितना दिया हुआ है साठ वोल्ट, ठीक है। अब आर यहाँ से हमको निकालना है, तो दोस्तों आर बराबर कितना होता है, ओम के नियम अगर पढ़े होंगे V बराबर आर आई, ठीक है। यहाँ से I R अगर आप निकाल लें तो आर बराबर क्या होगा V बटे आई, ठीक है। अब देखिए इसका क्या आंसर होने वाला है, ठीक है दोस्तों। अब मैं बता दूं कि V बटे आई यानी कि V हमारा कितना था साठ और आई हमारा कितना था चार, जब दोनों को क्रॉस करोगे तो आपका आ जाएगा पंद्रह, यानी कि आर बराबर आपका आ जाएगा पंद्रह, ठीक है। चलिए इतना आ गया। चलिए दोस्तों मैं इसे फिर से एक बार अच्छे से सॉल्व करके आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हो मैंने वहाँ पर भी बता दिया था कि आई बराबर कितना है चार एम्पियर और वोल्ट बराबर कितना है साठ, सॉरी वोल्ट नहीं विभवांतर बराबर साठ वोल्ट, ठीक है। आर यहाँ से ज्ञात करना है तो आर हमने यहाँ पर ज्ञात कर लिया। ओम के नियम से क्या जानते हैं V बराबर I R, तो आर बराबर वी बटे आई आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ मैंने वहाँ पर भी बताया था दोस्तों, यहाँ पर अच्छे से सॉल्व कर लिए ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो, ठीक है दोस्तों। चलिए यहाँ से आपका आ जाएगा साठ बटे चार करोगे तो आपका पंद्रह आ जाएगा। तो वहां पर कहा गया था जब विभवांतर को एक सौ अस्सी बढ़ाया जाता है, एक सौ अस्सी वोल्ट तक बढ़ा दिया जाएगा तो क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या मिल जाएगा, यहाँ से आपका विभवांतर कितना मिल जाएगा एक सौ अस्सी वोल्ट और आर बराबर आर यानी कि प्रतिरोध मिल जाएगा पंद्रह जो कि मिल चुका है, ठीक है, ओम, ठीक है, यहाँ पर ओम कर दीजिएगा। चलिए ओम के नियम से क्या जानते हैं वी बराबर आर आई, ठीक है। यहाँ से आई अगर ज्ञात करा जाए, अगर यहाँ से आप लोग आर आर नहीं यहाँ से आई ज्ञात करना है तो आर बराबर कितना आ जाएगा वी बटे आर, ठीक है। जब भी वी बटे आर करोगे तो एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी बटे पाँच कर दोगे तो आपका आ जाएगा बारह एम्पियर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बारह एम्पियर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, बारह एम्पियर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए ऑप्शन को देख लेते हैं।
ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर बारह एम्पियर, ठीक है। दोस्तों पंद्रह नंबर सवाल देख सकते हो क्या है, यदि प्रत्येक एक ओम प्रतिरोध वाले छह बराबर प्रतिरोधक चित्र में जैसा एक षटभुज एबीसीडी बनते हैं, यदि धारा ए से प्रवेश करती है तथा डी से निकलती है तो संयोजन द्वारा प्रदत्त प्रतिरोध क्या है। तो दोस्तों इसे मैं आप लोगों को होमवर्क के तौर पर दे रहा हूँ, आप लोग कमेंट सेक्शन में इसे जरूर बताइएगा। और इसका मैं आंसर आपको करेक्ट आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार जो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर दोस्तों यही आता है तो आप लोगों का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों आप लोग को इसे मैं सॉल्व करके भी बताऊंगा, अगर दोस्तों आपसे नहीं बनता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो क्या है, विद्युत आवेश बिंदु ए से बिंदु बी की ओर जाती है, इस प्रक्रिया में किया गया कार्य क्या कहलाता है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर हो जाएगा, बिंदु ए और बिंदु बी के बीच विभवांतर, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। सत्रह नंबर सवाल दोस्तों देख सकते हो, जूल प्रति कूलम बराबर क्या है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार जो है सही आंसर हो जाएगा, वोल्ट जो है सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं, एक परिपथ में क्या होता है आपको बताना है। तो दोस्तों मैं बता दूं, एक परिपथ में आप लोगों का चार नंबर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा क्या है कि अमीटर हमेशा श्रेणी क्रम में तथा वोल्टमीटर प्रतिरोधों के साथ समांतर क्रम में जुड़े रहते हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा। सवाल देख सकते हैं क्या है, दो चालक तार जिसके पदार्थ लंबाई तथा व्यास समान है, किसी विद्युत परिपथ में पहले श्रेणी क्रम में फिर समांतर क्रम में बराबर विभवांतर के आर पार संयोजित किए जाते हैं, तो श्रेणी क्रम तथा समांतर संयोजन में उत्पन्न ऊष्मा का अनुपात ज्ञात करना है। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है दो चालक है जिनका पदार्थ लंबाई और व्यास जो है समान है, ठीक है। किसी परिपथ में पहले हमको श्रेणी क्रम में जोड़ना है, उसके बाद समांतर क्रम में जोड़ना है, बराबर विभवांतर में संयोजित किए जाते हैं, तो श्रेणी क्रम में संयोजन का ऊष्मा का अनुपात जो है ज्ञात करना है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो मैंने यहाँ पर सॉल्व कर लिया है। दोस्तों वहाँ पर कहा गया था दो चालक है जिसका पदार्थ और जो है उसकी लंबाई जो है समान है, तो मैंने यहाँ पर लिखा दो तार का प्रतिरोध जो है आर कॉमा आर है, ठीक है, दोनों जो है समान है। इसे पहले श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, जब भी श्रेणी क्रम में जोड़ोगे तो ये हमारा आर वन, ये हमारा are to, तो दोनों को जोड़ दोगे तो टू are आ जाएगा। जैसे टू are आ जाएगा उसके बाद कहा गया समांतर क्रम, जिसे पार्श्व क्रम भी कहा जाता है। चलिए इसे समझते हैं। जब पार्श्व क्रम में करोगे तो वन बटे R P equal to one बटे आर प्लस वन बटे आर, जब दोनों को जोड़ दोगे तो आपका आ जाएगा, दोनों का लॉस करोगे तो आर आएगा, और यहाँ पर जब करोगे तो यहाँ पर एक प्लस एक तो दो आएगा, यानी कि दो बटे आर आ जाएगा इसका, ठीक है, दो बटे आर आएगा। तो आर पी जब निकालोगे तो इसका आ जाएगा आर बटे दो, ठीक है। इसका मतलब कि कैसे आएगा, इसके साथ ये गुना हो जाएगा, इसके साथ ये गुना हो जाएगा, तो आपका आ जाएगा आर बटे दो, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद देखो कहा गया है उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात ज्ञात करिए। तो देखिए एच वन बराबर लिखना है I square R S T, यानी कि ये समांतर, ये जो है श्रेणी क्रम वाला है, और एच टू यानी कि I square R P T, ये है आप लोगों का समांतर क्रम यानी कि पार्श्व क्रम, ठीक है। दोनों का अनुपात देखिए कैसे ज्ञात करते हैं, आप लोगों को समझा देते हैं, ठीक है। देखिए पहले फॉर्मूला लिखना है आई स्क्वायर, तो आई स्क्वायर रहने देते हैं, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर आई स्क्वायर है तो आई स्क्वायर रहने देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर गुना का चिन्ह गुना देते हैं। आर एस हमारा कितना है, टू are है, तो यहाँ पर टू are देखिए लिखा गया है टू are, ठीक है। और यहाँ पर जो है टी जो है टी ही लिखना है, टी कुछ नहीं दिया है। उसके बाद यहाँ पर भी आई स्क्वायर और आर पी आपका कितना दिया है, आर बटे दो, आर बटे दो हमने यहाँ पर लिखा है, ठीक है, यहाँ पर देख पा रहे हो, ठीक है ना। उसके बाद देखिए टी टी और यहाँ पर भी टी होना है, ये टी और ये टी जो है काट जाएगा, आई स्क्वायर आई स्क्वायर काट जाएगा, तो आपका रहेगा क्या, टू are, to are बटे टू ये रहेगा, ठीक है, टू are बटे आर बटे टू, ठीक है ना। यहाँ पर रहेगा टू are बटे आर बटे टू, ठीक है। जब टू are लिखोगे, जो इधर जो है आर बटे दो है तो दो ऊपर चल जाएगा, आर नीचे आ जाएगा, तो आर आर काट जाएगा तो चार, तो चार नीचे कुछ नहीं, मतलब एक चार अनुपात एक इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए ऑप्शन मिला लेते हैं। इसका आंसर ऑप्शन नंबर चार जो है सही आंसर हो जाएगा, चार अनुपात एक इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। बीस नंबर सवाल दोस्तों क्या देख सकते हो, किसी अज्ञात प्रतिरोध के प्रतिरोधक के सिरे बारह वोल्ट से संयोजित करने पर परिपथ में दो दशमलव पाँच एम विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तो प्रतिरोध का प्रति, प्रतिरोधक का प्रतिरोध क्या, क्या होगा, चलिए इसको समझ लेते हैं। दोस्तों उस क्वेश्चन का आंसर जो है मैंने यहाँ पर सॉल्व कर लिया, आप लोग देख लीजिए, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा वीडियो लंबा हो रहा है इसलिए मैं नहीं समझा रहा हूँ, इसे आप लोग देख लीजिएगा। चलिए ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इक्कीसवां नंबर सवाल देख सकते हो क्या है, तांबे के तार एक आयताकार कुंडली किसी चुंबकीय क्षेत्र के घूर्णन कर रही है, इसमें प्रेरित विद्युत धारा परिवर्तन क्या होगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्रत्येक आधा परिभ्रमण के पश्चात, ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल देख सकते हो क्या है, वह युक्ति जो विद्युत परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को उत्क्रमित कर देते हैं उसे कहते हैं, तो दोस्तों उसे कहा जाता है कम्यूटेटर, इसे दिक परावर्तक भी कहा जाता है, याद रखिएगा। अगर यहाँ पर दिक परावर्तक रहता तो ये इसका सही आंसर वही हो जाता, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो क्या है कि चुंबकीय प्रेरण की माप की इकाई क्या है, तो इसका दोस्तों जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री जो है सही आंसर हो जाएगा गोश, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों यहाँ पर मिलान करने के लिए कहा गया है, चलिए दोस्तों मिलान कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर मिलान कर लिया है दोस्तों, देखिए विद्युत बल्ब से हो जाएगा न्यूटन, और विद्युत आवेश से क्या हो जाएगा, विद्युत आवेश से कूलम्ब हो जाएगा, विद्युत विभव से हो जाएगा दो आवेशित पिंडों के बीच वोल्ट, और विद्युत धारिता हो जाएगा फेराड, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो क्या है स्क्रीन पर, नीचे दिए गए चित्रों के अनुसार इलेक्ट्रॉन किसी चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश करता है, इलेक्ट्रॉन पर आरोपित बल की दिशा क्या होगा? चलिए इसका आंसर को आपको बताते हैं, ठीक है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार जो इसका सही आंसर हो जाएगा कागज के भीतर की ओर जाते हुए इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो अगला सवाल जैसा कि स्क्रीन में देख सकते हो क्या है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रा क्या है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, इसका आंसर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑस्टेड, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। सत्ताईस नंबर का सही आंसर क्या हो जाएगा मैं बता देता हूँ। निम्न में से कौन से लंबे सीधे विद्युत धारावाही तार के निकट चुंबकीय क्षेत्र का सही वर्णन करता है? तो सत्ताईस नंबर का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा कि चुंबकीय क्षेत्र में संकेंद्रित वृत्त होते हैं जो तार के केंद्रित करता है, ठीक है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो किसी चुंबकीय क्षेत्र में किसी कुंडली के घूर्णन करते पर करने पर सॉरी कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को निर्धारित करने वाला नियम क्या है? तो दोस्तों जो आप लोग का अट्ठाईस नंबर सवाल है, अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर तीन जो है इसको बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम, ठीक है। फ्लेमिंग के दो नियम होते हैं, एक वाम हस्त नियम और एक दक्षिण हस्त नियम, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। कोई धारा सॉरी कोई विद्युत रोधी तांबे के तार कुंडली को किसी गैल्वेनोमीटर से संयोजित की जाती है, क्या होगा यदि कोई छड़ चुंबकीय कुंडली के भीतर स्थिर रख जाता है? तो इसका जो सेंसर हो जाएगा उनतीस नंबर का ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सेंसर हो जाएगा सुई सुई में कोई विक्षेप नहीं दिखाई देगा, ठीक है, इसका सेंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। विद्युत सेल तथा विद्युत बैटरी का उपयोग होता है। तो दोस्तों इसका जो सेंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो जो है इसका सेंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, चालक के दो बिंदुओं का विभवांतर बनाए रखने में। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो क्या है कि किसी चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉन है। तो दोस्तों इसका जो सेंसर हो जाएगा इकतीस नंबर का ऑप्शन नंबर दो जो सेंसर हो जाएगा उच्च विभव वाले की ओर घूमते हैं। दोस्तों जो करंट होता है, जो करंट होता है आपको बता दें, मैं आपको पहले से बता देना चाहता हूँ दोस्तों, सी से मैं यहाँ पर सी लिख रहा हूँ। करंट जो होता है उच्च से जाता है, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर आते हैं। और दोस्तों जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो निम्न विभव से उच्च विभव की ओर जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कहा गया है, इसीलिए इसका जो सेंसर है ऑप्शन नंबर दो है सो आंसर उच्च उच्च विभव वाले की ओर घूमते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो क्या है, जेट प्लेन का इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो दोस्तों इसका जो सेंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो जो इसका सेंसर हो जाएगा रैखिक संवेग। चलिए अगला देखते हैं। जल से भरा बंद बोतल में जल जमने से फटने का कारण क्या है? तो दोस्तों आपको समझा दे कि एक बोतल है, बोतल में पहले हमने जल भरा, ये जो जल था ये आप लोगों का किस अवस्था में था? ये द्रव अवस्था में था। ये कौन सा अवस्था में था? द्रव अवस्था में था। जब इसे बंद कर दिया गया और ये जो बर्फ बन गया, ठीक है, यहाँ पर क्या गया जब वो जमने लगा तो दोस्तों इसका जो ठोस का जो ठोस हो जाता है, ठोस का आयतन बढ़ जाता है, इसके कारण ये फट जाता है। तो इसका जो सेंसर हो जाएगा, इसका आंसर ऑप्शन नंबर चार जो है बिल्कुल सेंसर हो जाएगा, जमने पर जल का आयतन बढ़ता है, इसका सेंसर हो जाएगा, ठीक है।
समझ लीजिए सिर्फ, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं। बहनों के पीछे के दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का उपयोग करते हैं? दोस्तों साधारण सा सवाल है, उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं, आप लोगों को पता होगा। चलिए अगला देखते हैं। दोस्तों अगला देखते हैं। यदि एक चुंबकीय छड़ जैसा चित्र में दिखाया गया है आकस्मिक रूप से दो भागों में टूट जाता है तो ए बी सी डी के प्रांतों का ध्रुवण क्या होगा? तो दोस्तों आप लोग बात को समझ लीजिए, आप लोग खुद सकेंगे। तो दोस्तों एक बड़ा सा चुंबक था जिसे टूटकर छोटा छोटा चुंबक बन चुका है, तो आपको समझ लीजिए अब क्या है, मैं क्या बताता हूँ, ध्यान दीजिएगा। देखिए एक चुंबक छोटा सा है और ये एक चुंबक छोटा सा है जो बड़ा चुंबक से टूट कर आया है, ठीक है। इसका नाम है ए और इसका नाम है बी और इसका नाम है सी, इसका नाम है डी। यहाँ पर भी उत्तरी ध्रुव है और यहाँ पर भी दक्षिणी ध्रुव है, यहाँ पर उत्तरी ध्रुव है, यहाँ पर दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो देखिए उत्तरी ध्रुव में क्या क्या है, ए आता है और सी आता है। ये कौन से ध्रुव में आता है, उत्तरी ध्रुव में आते हैं। और दोस्तों दक्षिणी ध्रुव में बी आता है और डी आता है। आपको बता दें कि जो उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव में क्या क्या आता है, ए आता है और सी आता है, और जो दक्षिणी ध्रुव आता है वहाँ पर बी और डी आता है। चलिए दोस्तों मिला लेते हैं। चलिए दोस्तों देख सकते हो पैंतीस नंबर का ऑप्शन नंबर दो जो है सही आंसर हो जाएगा। ए और सी मैंने बताया उत्तरी ध्रुव और बी और डी मैंने बताया दक्षिणी ध्रुव, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों छत्तीस नंबर सवाल देख सकते हो क्या है, कूलम बल है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आकर्षक तथा प्रतिकर्षी, ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला दोस्तों देख सकते हो जब विभवांतर दस भी तथा धारा पाँच एम्पियर हो तो प्रतिरोध क्या होगा, ठीक है, बहुत ही आसान सवाल है। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, बी कितना दिया है दस वोल्ट, बात सही है। उसके बाद आई कितना है, आई हमारा कितना दिया गया है पाँच ओम, बहुत ही अच्छा है। अब दोस्तों ओम के नियम से हम क्या जानते हैं, ओम के नियम से जानते हैं बी बराबर I R. जब वहाँ से आर निकालोगे तो आर बराबर आपका आ जाएगा बी बटे आई, I R यानी कि प्रतिरोध, ठीक है। चलिए बी हमारा कितना दिया है, बी हमारा दिया है दस, दस लिख दिए, बटे में आई हमारा कितना है पाँच, तो पाँच लिख दिए, पाँच को दस से जब काटेंगे तो दो आएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दो ओम, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर। चलिए ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देख सकते हो, क्रांतिक ताप पर किसी अतिचालक का प्रतिरोध क्या है, तो दोस्तों अड़तीस नंबर का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा शून्य, ठीक है। चलिए अगला, प्रतिरोधकों के समांतर संयोजन में निम्न में से कौन प्रत्येक प्रतिरोध के लिए अपवर्तित रहता है, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ना ऑप्शन नंबर एक जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा विभवांतर, ठीक है। दोस्तों ये जो सवाल है लास्ट सवाल है दोस्तों, देख सकते हो क्या है, निम्न में से किसकी मदद से निम्न वोल्टता एसी को उच्च वोल्टता एसी में बदला जा सकता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्टेप ऑफ ट्रांसफार्मर, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।